हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग 8 class science देखेंगे जो Jcert Ranchi Jharkhand text book पर बेस्ड है। आज हम लोग chapter 3 science का chapter 3 का Question answer करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि कहीं पर अगर समझ में नहीं आएगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी problem solve करने की पूरी कोशिश करूंगा। चलिए देखते हैं पहला नंबर, सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला नंबर है यीस्ट का उपयोग इनमें से किस चीज के उत्पादन में किया जाता है। देखिए, पहला है चीनी, दूसरा है अल्कोहल, तीसरा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और चौथा है ऑक्सीजन। तो इसका आंसर हो जाएगा अल्कोहल, ठीक ना। यीस्ट का उपयोग हम लोग अल्कोहल निर्माण करने में करते हैं। अब दूसरा नंबर देखिए, निम्न में प्रतिजैविक कौन है। क नंबर है सोडियम बाइकार्बोनेट, ख नंबर है स्ट्रेप्टोमाइसिन, ग नंबर है अल्कोहल, फिर घ नंबर है यीस्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रेप्टोमाइसिन, प्रतिजैविक स्ट्रेप्टोमाइसिन है। फिर देखिए तीसरा नंबर, सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं। क नंबर जल में, ख वायु, ग मिट्टी, घ नंबर इन सभी जगहों पर। तो आंसर हो जाएगा इन सभी जगहों पर, घ नंबर आंसर हो जाएगा। फिर अब देखते हैं चौथा नंबर, सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया था। क नंबर पेनिसिलिन, ख नंबर स्ट्रेप्टोमाइसिन, ग नंबर टेट्रासाइक्लिन, घ नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा क नंबर पेनिसिलिन। जब मैं वीडियो बना रहा था पार्ट 1 का, तब भी मैंने बताया था कि सबसे पहला प्रतिजैविक पेनिसिलिन है और यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए पांचवा नंबर, पांचवा नंबर का सवाल है, चीनी को अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। क नंबर मोल्डिंग, ख नंबर किण्वन, ग नंबर नाइट्रोजन स्थिरीकरण, घ नंबर संक्रमण। तो इसका आंसर हो जाएगा ख नंबर किण्वन। चीनी को अल्कोहल में बदलने की जो प्रक्रिया है उसको किण्वन कहते हैं। अब देखिए चौथा नंबर, चौथा नंबर का सवाल है, संचरीय रोगों का सबसे मुख्य कारक क्या है। क नंबर चींटी, ख नंबर ड्रैगन मक्खी, ग नंबर मकड़ी और घ नंबर घरेलू मक्खी। संचरणीय रोग फैलाने का मुख्य कारक चींटी नहीं है, ठीक ना, ड्रैगन फ्लाई भी नहीं है, ड्रैगन मक्खी, ड्रैगन फ्लाई या ड्रैगन मक्खी आप लोग जानते होंगे, यह बरसात के दिनों में दिखता है। इसे झारखंड में हम लोग लोकल भाषा में टेटेबनिया बोलते हैं, तो वही है ड्रैगन मक्खी। फिर घ नंबर है मकड़ी, फिर घ नंबर है घरेलू मक्खी। तो इसका आंसर हो जाएगा घरेलू मक्खी। घरेलू मक्खी संचरणीय रोग का मुख्य कारक है। फिर देखिए सातवां नंबर, सातवां नंबर का सवाल है, डेंगू परजीवी का वाहक है। क नंबर मादा एडिस मच्छर, ख नंबर घरेलू मक्खी, मादा एनोफिलिस मच्छर, घ नंबर कॉकरोच। तो इसका आंसर हो जाएगा क नंबर मादा एडिस मच्छर।
डेंगू फैलाता है। और देखिए यहाँ पर लिखा गया है मादा एनोफिलिस मच्छर, ये मलेरिया फैलाता है, ठीक ना। एडिस डेंगू फैलाता है और एनोफिलिस मलेरिया फैलाता है। यहाँ पर डेंगू पूछा गया है इसलिए एडिस मच्छर आंसर हो जाएगा। फिर देखिए दूसरा नंबर, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क नंबर है लैक्टोबैसिलस जीवाणु दूध को खाली स्थान में परिवर्तित कर देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दही। लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है जो दही को दूध में परिवर्तित कर देता है। उसके बाद देखिए दूसरा नंबर, हैजा खालिस्तान के द्वारा होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दूषित जल। मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूं दूषित जल। फिर देखिए तीसरा नंबर, तीसरा नंबर का सवाल है राइजोबियम जीवाणु खालिस्तान पौधे के जड़ों तथा ग्रंथियों में पाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दलहन पौधे या फिर लेग्यूम पौधे आप लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लेग्यूम पौधा लिख रहा हूं, लेग्यूम पौधा। उसके बाद देखिए चौथा नंबर, चौथा नंबर का सवाल है पोलियो खालिस्तान के द्वारा उत्पन्न होता है। पोलियो वायरस के द्वारा उत्पन्न होता है, वायरस, इसका आंसर हो गया वायरस। फिर अगला देखिए पांच नंबर, गेहूं की रस्ट खालिस्तान के कारण उत्पन्न होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा कवक। गेहूं का रस्ट कवक के कारण उत्पन्न होता है। फिर देखिए चेचक के टीके की खोज खालिस्तान ने की, तो इसका आंसर हो जाएगा Edward Jenner. Edward Jenner, Edward Jenner ने चेचक की खोज की थी। फिर देखिए सातवां नंबर, रोगाणुओं से लड़ने के लिए हमारा शरीर खालिस्तान उत्पन्न करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा रोग प्रतिरोधक। रोग प्रतिरोधक जीवाणुओं या सूक्ष्मजीव या रोगाणुओं से लड़ने के लिए हमारा शरीर रोग प्रतिरोधक उत्पन्न करता है। और रोग प्रतिरोधक को ही इंग्लिश में इम्यूनिटी बोलते हैं, और रोग प्रतिरोधक को ही प्रतिरक्षी भी कहते हैं। प्रतिरक्षी, आप चाहे तो रोग प्रतिरोधक लिख सकते हैं या फिर प्रतिरक्षी लिख सकते हैं, दोनों में से एक लिखना है आपको। ये ब्रैकेट में भी लिख सकते हैं इसको। अब देखते हैं अगला तीसरा नंबर। तीसरा नंबर का सवाल है कॉलम अ के जीवों का मिलान कॉलम ब से करें। कॉलम अ में देखिए पहला है देखिए विषाणु। अभी मैं एक्चुअल में ऐसे ऐसे लाइन ड्रॉ कर दे रहा हूं, आप लोग को ऐसे लाइन ड्रॉ नहीं करना, आप लोग को सीधा सीधा लिखना है आंसर शीट में, ठीक ना। चलिए देखते हैं क नंबर, एक नंबर है जीवाणु। जीवाणु हो जाएगा हैजा का कारक, ठीक ना। तो इसको लिख देते हैं इस तरह, मैं लाइन ड्रॉ कर दे रहा हूं, आपको सीधा सीधा लिखना है इस तरीके से। फिर देखिए राइजोबियम, राइजोबियम क्या करता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, क नंबर। फिर लैक्टोबैसिलस, यहाँ देखिए दही जमाता है, ठीक ना, लैक्टोबैसिलस दही जमाने का काम करता है। फिर यीस्ट, यीस्ट एल्कोहल बनाने में काम आता है और ब्रेड मेकिंग में, ठीक ना, तो ब्रेड बेकिंग कर देते हैं इसको, ब्रेड की बेकिंग। उसके बाद हो जाएगा एक प्रोटोजोआ, जो देखिए मलेरिया का कारक एक प्रोटोजोआ है जिसका नाम है प्लाज्मोडियम, ठीक ना। उसके बाद एक विषाणु, विषाणु हो जाएगा एड्स का कारक। उसके बाद छह नंबर दिया गया है प्रतिजैविक उत्पादन करना। एक्चुअल में यहाँ पर कुछ रहना चाहिए था या फिर यहाँ पर एक्स्ट्रा दे दिया है, आप लोग देख, देख लीजिएगा आपका बुक में कैसा है। उसके बाद अब चार नंबर देखते हैं, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन कौन से हैं। चलिए इसका मैं कॉपी में नोट डाउन करके आपको अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए चार नंबर का सवाल फिर से एक बार देखते हैं, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन कौन से हैं। सूक्ष्म जीवों के मुख्य चार वर्ग निम्न हैं। पहला है जीवाणु, दूसरा है कवक, तीसरा है प्रोटोजोआ और चौथा है शैवाल। ये चारों का चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद कर लेना है लाइन बाय लाइन, नहीं भूलना है, एग्जाम में आने का पूरा पूरा संभावना है। उसके बाद देखिए पांचवा नंबर, प्रमुख प्रतिजैविक के नाम लिखिए। प्रमुख प्रतिजैविक के नाम लिखना है जो आपका बुक में दिया हुआ है। पहला है देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन, फिर दूसरा है टेट्रासाइक्लिन, फिर तीसरा है एरिथ्रोमाइसिन इत्यादि, ठीक ना। ये तीन नाम दिया गया है तो मैं बस तीन लिखा हूं। उसके बाद फिर छठा नंबर देखिए, मनुष्य में फफूंद कवक से उत्पन्न दो रोगों के नाम। एक्चुअल में आपका बुक में वैसा रोग नहीं दिया गया है जो मनुष्य को होता है और फफूंद से होता है, परंतु मैं अपने से गूगल से निकालकर बता रहा हूं। देखिए मनुष्य में फफूंद से उत्पन्न दो रोगों के नाम, पहला है दाद, ठीक ना, दाद आप लोग सुने होंगे, दाद खाज खुजली, ठीक ना, एडवर्टाइज काफी आता है रिंग गार्ड का, तो वही है दाद, फफूंद से होता है। उसके बाद देखिए दूसरा है गंजापन। गंजापन में क्या होता है, जो कवक है ना, बाल का जड़ को डिस्ट्रॉय करता है, बर्बाद करता है, उसके बाद सभी बाल झड़ जाता है और गंजापन आ जाता है। तो अगर आपको अपने बाल से प्यार है तो बाल की साफ सफाई अच्छी तरीके से कीजिएगा। फिर देखिए सात नंबर है, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण में प्रयुक्त दो परिरक्षकों के नाम लिखिए। देखिए खाद्य पदार्थ के परिरक्षण में प्रयुक्त होने वाले दो परिरक्षक के नाम है, पहला है नमक और दूसरा है चीनी। ये हम लोग तीन चार पढ़े थे चैप्टर का पार्ट थ्री में, ठीक ना, आप वहां पर जाकर भी क्लियर कर सकते हैं। मैं संक्षेप में बस नमक और चीनी लिखा हूं। अब देखते हैं अगला आठ नंबर। आठ नंबर का सवाल है, हमारे जीवन में उपयोगी दो सूक्ष्म जीवों के नाम बताइए, ये हमारे लिए किस तरह उपयोगी है। हमको क्या करना है, दो सूक्ष्म जीव का नाम बताना है और ये भी बताना है कि ये सूक्ष्म जीव किस प्रकार हमारे लिए उपयोगी हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहला है पेनिसिलिन और दूसरा है राइजोबियम। ये दोनों सूक्ष्म जीव है, ठीक ना, जो हमारे मित्र हैं, हमें काफी हेल्प करते हैं। कैसे हेल्प करते हैं, चलिए नीचे देखते हैं। पेनिसिलिन, देखिए पेनिसिलिन एक प्रकार का जीवाणु है जिसका उपयोग प्रतिजैविक, ठीक ना, इंग्लिश में एंटीबायोटिक्स कहते हैं, बनाने के लिए किया जाता है। तो पेनिसिलिन का उपयोग एंटीबायोटिक बनाने के लिए किया जाता है। मैं बार बार बोल रहा हूं कि पेनिसिलिन पहला प्रतिजैविक माना जाता है, ठीक ना। अब देखिए दूसरा है राइजोबियम। राइजोबियम राइजोबियम एक प्रकार का जीवाणु है जो लेग्यूम पौधों की जड़ों में उपस्थित होती है तथा यह जीवाणु नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित कर देता है ताकि पौधे नाइट्रोजन का अवशोषण कर सके। ये काफी इंपॉर्टेंट सूक्ष्म जीव है जो लेग्यूम के पौधों के जड़ में रहता है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं दलहन के पौधे के जड़ में रहता है, जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदल देता है और फिर पौधे उस नाइट्रेट को लेकर अपना काम करते हैं, फल बनाते हैं, फूल बनाते हैं और पत्तियां बनाते हैं और उसी फल फूल को हम लोग खाकर हम लोग भी नाइट्रोजन का सेवन करते हैं। फिर अगला देखिए नौ नंबर है, प्रतिजैविक क्या है, इसके उपयोग में कौन कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। देखिए प्रतिजैविक क्या है और प्रतिजैविक जब खाते हैं हम लोग तो कौन कौन सी सावधानियां हम लोग को बरतनी चाहिए। चलिए देखते हैं। प्रतिजैविक एक प्रकार के रासायनिक पदार्थ हैं जिनका निर्माण सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। क्लियर है। ये पदार्थ वैसे सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देते हैं जो हमारे लिए हानिकारक हैं। इसको आपको याद करना है, हो सकता है कि आपका एग्जाम में आ जाए, ठीक ना। डेफिनेशन लिखा हुआ रहे और उसको लिखना पड़ेगा कि इसे क्या कहते हैं, तो प्रतिजैविक हो जाएगा। देखिए मैं और, और बार इसे पढ़ दे रहा हूँ। प्रतिजैविक एक प्रकार के रासायनिक पदार्थ हैं जिसका निर्माण सूक्ष्मजीवों द्वारा होता है। ये पदार्थ वैसे सूक्ष्मजीवों को नष्ट कर देते हैं जो हमारे लिए हानिकारक हैं। अब देखिए सावधानियां, जब हम लोग एंटीबायोटिक खाते हैं तो कौन कौन सी सावधानियां हम लोगों को रखनी चाहिए। सावधानियां, हमें डॉक्टर की सलाह से ही एंटीबायोटिक लेना चाहिए, हमें हमेशा इसका कोर्स पूरा करना चाहिए, ठीक ना, अन्यथा अगली बार वह एंटीबायोटिक असर नहीं करेगा। प्रतिजैविक का अधिक उपयोग, देखिए प्रतिजैविक और एंटीबायोटिक सेम है, ठीक ना। एंटीबायोटिक हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं और प्रतिजैविक हम लोग हिंदी में बोलते हैं। चलिए और एक बार यहाँ से, अन्यथा अगली बार वह एंटीबायोटिक असर नहीं करेगा। प्रतिजैविक का अधिक उपयोग हमारे शरीर में उपस्थित उपयोगी जीवाणु को भी नष्ट कर देती है। विषाणु से उत्पन्न रोगों के लिए प्रतिजैविक असरकारक नहीं होते हैं। अगर देखिए हम लोग अपने मन से मनमानी तरीके से एंटीबायोटिक खाएंगे तो हमारे लिए अच्छा नहीं होगा, ठीक ना। और इसका कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए। और ज्यादा एंटीबायोटिक खाने से हमारे शरीर के अंदर वैसे सूक्ष्म जीव भी मर जाते हैं जो हमारे लिए आ, अच्छे हैं, ठीक ना, हमारे पाचन में मदद करते हैं और या अन्य काम में मदद करते हैं। तो इसीलिए एंटीबायोटिक का उपयोग हमें एक लिमिट मात्रा में ही करनी चाहिए। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है विषाणु से उत्पन्न रोगों के लिए प्रतिजैविक असरकारक नहीं है। विषाणु मतलब होता है वायरस, वैसा बीमारी जो वायरस से हुआ है उसके लिए हम लोग प्रतिजैविक खाएंगे तो वह असर नहीं करेगा। फिर दस नंबर देखिए, भोज्य पदार्थ के परिरक्षण के विभिन्न उपायों को लिखिए। देखिए हम लोग कौन कौन सा उपाय से भोज्य पदार्थ को परिरक्षण कर सकते हैं। चलिए देखते हैं वह कौन कौन सा उपाय है। नमक, खाद्य तेल, सोडियम बेंजोएट, चीनी आदि सूक्ष्मजीवों के वृद्धि को रोककर खाद्य पदार्थ का संदूषण रोकते हैं, ठीक ना। ये सब मैंने पार्ट थ्री में बताया है, आप पार्ट थ्री जाकर अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। फिर इसको थोड़ा सा विस्तार करके देखते हैं। नमक द्वारा परिरक्षण। नमक का उपयोग मांस एवं मछली को लंबे समय तक परिरक्षित रखने के लिए किया जाता है। अचार बनाने में भी नमक परिरक्षक का कार्य करता है, ठीक ना। जितना भी मांस मछली है ये सब का परिरक्षण करने के लिए हम लोग नमक का उपयोग करते हैं और अचार को भी हम लोग लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए नमक का उपयोग करते हैं। उसके बाद देखिए चीनी द्वारा परिरक्षण। चीनी खाद्य पदार्थों में मौजूद नमी को कम कर जीवाणुओं की वृद्धि को रोक देता है। देखिए चीनी जो है वह खाद्य पदार्थ में मौजूद नमी मतलब जितना भी पानी का थोड़ा भी अंश रहेगा अगर खाद्य पदार्थ में तो वहां पर सूक्ष्मजीव उत्पन्न हो जाते हैं, लेकिन अगर पानी रहेगा ही नहीं भोज्य पदार्थ में तो सूक्ष्मजीव उत्पन्न नहीं होगा। इसीलिए चीनी को दिया जाता है ताकि चीनी जितना भी नमी है मतलब छोटा छोटा जल का बूंद है या जल का अंश है उसको अपने में सोख लेता है। अब देखते हैं अगला, तेल एवं सिरके द्वारा परिरक्षण। ये जीवाणुओं को मारकर भोजन को सुरक्षित रखते हैं। इस विधि से सब्जियां, फल, मांस, मछली आदि का परिरक्षण किया जाता है। देखिए जो तेल है एवं सिरका, इसके द्वारा हम लोग सब्जियां, फल, मांस और मछली आदि को परिरक्षित कर सकते हैं। फिर अगला देखिए, गर्म एवं ठंडा करके परिरक्षण। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। घरों में सब्जियां या अन्य कई चीजों को फ्रिज में रखकर उन्हें खराब होने से बचाते हैं। फ्रिज में कम ताप के कारण सूक्ष्मजीवों की वृद्धि रुक जाती है। मैंने पार्ट थ्री में बताया है अच्छी तरीके से कि जब हम लोग कोई भी खाद्य पदार्थ को गर्म करते हैं और तुरंत ठंडा कर देते हैं तो वह परिरक्षित हो जाता है लंबे समय तक, ठीक ना। इसका उपयोग हम लोग देख सकते हैं मिल्क में, मतलब दूध में जो पैकेट में आता है उसको तुरंत गर्म करके तुरंत ठंडा कर दिया जाता है और लंबे समय तक वह परिरक्षित रहता है। और घर में हम लोग फ्रिज यूज करते हैं सब्जी सबको और अन्य कुछ खाद्य पदार्थ को लंबे समय तक बचाए रखने के लिए। फिर देखिए भंडारण एवं पैकिंग द्वारा परिरक्षण। कुछ खाद्य पदार्थ को भंडारण करके भी और उसका पैकिंग करके भी परीक्षण किया जा सकता है। आजकल वायुरोध सील के द्वारा खाद्य पदार्थों का परिरक्षण किया जा रहा है, ठीक ना। जैसे जो भी लेस कुरकुरे वगैरह होता है उसमें भंडारण एवं पैकिंग विधि अपनाया जाता है उसको सुरक्षित रखने के लिए। इस तरह यह हो गया दस नंबर का। अब देखते हैं अगला ग्यारह नंबर का। ग्यारह नंबर का सवाल है, टीकाकरण क्या है, यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है। देखिए चैप्टर में मैंने अच्छी तरीके से बताया है टीकाकरण क्या है। सूक्ष्म जीवों से उत्पन्न रोगों से हमेशा लड़ने के लिए तैयार रहने हेतु शरीर में मृत सूक्ष्म जीव प्रवेश कराए जाते हैं। ये मृत सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में प्रवेश करने पर हमारे शरीर में रोगों से लड़ने हेतु प्रतिरक्षी उत्पन्न करते हैं। देखिए जब टीकाकरण होता है तो कुछ जो पदार्थ होता है उसको शरीर में डाला जाता है, तो इसका निर्माण सूक्ष्म जीव से ही होता है, ठीक ना, मृत सूक्ष्म जीव से। तो टीकाकरण जब करते हैं तो शरीर में सूक्ष्म जीव के मृत पार्ट को डाला जाता है और यह शरीर में प्रतिरक्षा, ठीक ना, प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है, जिसके कारण हमें बीमारी नहीं होती है। अगला देखिए, यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है। देखिए यह हमारे लिए आवश्यक है क्योंकि हमारे शरीर को यह स्मरण हो जाता है कि वह उन्हीं सूक्ष्म जीवों के शरीर में पुनः प्रवेश करने पर किस प्रकार उनसे लड़े। देखिए जब मैं पार्ट थ्री बता रहा था चैप्टर में, तब काफी अच्छी तरीके से बताया हूं कि टीकाकरण क्या है। आप वहां पर जाकर उस वीडियो को देखिए, ठीक ना। अगर देख चुके हैं तो और एक बार देख सकते हैं, उसमें इसका भी आंसर मिल जाएगा, यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है। यहाँ पर वैसे लिखा हुआ है, परंतु वहां पर और अच्छी अच्छी तरीके से मैंने एक्सप्लेनेशन किया है। देखिए जब भी हम लोग टीकाकरण कराते हैं तो कुछ दवाई हमारे शरीर में डाला जाता है और ये दवाई हमेशा शरीर में रहता है, ठीक ना, जब तक हम लोग मर नहीं जाते हैं तब तक यह हमारे शरीर में रहता है। और जिस बीमारी के लिए यह दवाई डाला गया है वह बीमारी हमें जीवन में कभी भी नहीं होता है, इसलिए टीकाकरण हमें कभी नहीं छोड़ना चाहिए, हमेशा टीकाकरण कराना चाहिए। अब देखिए अगला बारह नंबर, बारह नंबर का सवाल है, कोशिका के आकार का जीवों के आकार के साथ कोई संबंध नहीं होता, क्या आप इससे सहमत हैं? अपने उत्तर का कारण बताइए। देखिए ये जो क्वेश्चन है पता नहीं क्यों इस चैप्टर में दे दिया है, परंतु ये चैप्टर वन का क्वेश्चन है, ठीक ना। और चैप्टर वन का सारा क्वेश्चन सर मैं करा दिया हूं, आप जाकर देखिए और वहां से नोट डाउन कर लीजिए। चैप्टर वन का ये नाइन नंबर का क्वेश्चन है कि कोशिका के आकार का जीवों के आकार के साथ कोई संबंध नहीं होता है, क्या आप इससे सहमत है? अपने उत्तर का कारण बताइए। इसका आंसर आप चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर से कर लीजिएगा।
तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर एंड करता हूं मैं। तो इस तरह आज हम लोग chapter 3 का Question answer भी कंप्लीट कर लिए। अगर आपको कहीं पर दिक्कत हुई होगी तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी problem solve करने की पूरी कोशिश करूंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस चैनल से जोड़ने की कोशिश करें ताकि मुझे भी अधिक से अधिक सब्सक्राइबर मिल सके। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.